हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे DHARMaj Crop IPO के थर्ड डे SUBSCRIPTION के बारे में, यानी फाइनल डे SUBSCRIPTION के बारे में। कुल मिला के कितना इशू भर गया है वो हम दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अलॉटमेंट चांसेस क्या रहेंगे, GMP के अंदर एक अच्छी बात क्या है कि तेज़ी जो है वो डेफिनेटली विटनेस कर रहे हैं, तो वो भी हम जानेंगे। तो एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है अगर आपने इस आईपीओ के अंदर अप्लाई किया है तो। सो फ्रेंड्स, DHARMaj Crop Guard अब इशू जो है वो फुल्ली क्लोज हो चुका है, मतलब आप मान के चलिए अब इस इशू के अंदर आप पैसा नहीं लगा पाएंगे। सो 237 के प्राइस बैंड के साथ जो कंपनी है वो अपना आईपीओ लेके आई थी। कुल मिला के ढाई सौ करोड़ का ये इशू था, जो इसमें से कंपनी ने एक अच्छा पोर्शन एंकर इन्वेस्टर जो डाली है, बाकी का जो था वो SUBSCRIPTION के लिए आया था। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू रहने वाली है, ये बात ध्यान रखिएगा। आपको B S E, N S E दोनों पर ये शेयर्स, अ, ट्रेड होते हुए नजर आएंगे और 60 का इसका लॉट साइज है। दोस्तों दो दिन के अंदर जो आईपीओ था वो सब्सक्राइब जिस तरह से हो रहा था, एक लग रहा था कि अच्छा SUBSCRIPTION आएगा, और जिसके अंदर मैं आपको मैंने पहले बताया था कि एक अच्छा SUBSCRIPTION ये जो है आईपीओ के अंदर आपको आ सकता है, बिकॉज इशू इतना छोटा है एक तो सबसे पहली बात, और दूसरी बात यही है कि हाँ अभी जो इस प्रकार के आईपीओ आ रहे थे ये वैल्यूएशन वाइज भी सही था। दो दिन के अंदर कुल मिला के 5.97 टाइम्स ये सब्सक्राइब हुआ, 3.7 टाइम्स कंपनी की एम्प्लॉय कैटेगरी सब्सक्राइब किया था, 7.7 टाइम्स रिटेल कैटेगरी ने सब्सक्राइब किया था, 8.74 टाइम्स नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो एच एन आईज है उन्होंने सब्सक्राइब किया था, और जो क्यू आई बीज थे उन्होंने करीबन 0.76 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब किया था। तो जो दो दिन के अंदर 6 टाइम्स SUBSCRIPTION आना एक काफ़ी बढ़िया था। अब फाइनल डे किस प्रकार का पैसा है, because Q I B N I जो नहीं लगाते हैं फर्स्ट और सेकंड डे ज़्यादा थर्ड डे लगाते हैं। अब कितना SUBSCRIPTION लाया उनके द्वारा वो हम देख लेते हैं। तो दोस्तों अब क्यू आई बीज, क्यू आई बीज ने करीबन 48.21 टाइम्स इस इशू को सब्सक्राइब किया है, यानी जो दो दिन में बिल्कुल पैसा नहीं आया था, आखिरी दिन 48.21 टाइम्स जो है वो उनके द्वारा SUBSCRIPTION आ गया। थोड़ा बहुत ये और बढ़ सकता है, बट कुल मिला के इसी प्रकार से रहने वाला ये इशू। तो 48.21 टाइम्स क्या बहुत बढ़िया है, तो बहुत बढ़िया SUBSCRIPTION हम कह सकते हैं कि क्यू आई बीज के द्वारा आया है, बिकॉज क्यू आई बीज ये बात ध्यान रखिएगा ज़्यादा बहुत, मतलब बड़ी कैटेगरी नहीं थी, सबसे बड़ी कैटेगरी थी रिटेल, फिर Q I Bs and then N I's. But 48.2 times जब क्यू आई बीज लगा रहे तो हम कह सकते हैं कि हाँ ठीक ठाक SUBSCRIPTION, बहुत बेहतर, हम इसको क्या कह सकते हैं, बहुत बेहतर मैं कह-, कहूँगा कि नहीं, 50 टाइम्स अगर आ जाता तो बहुत बेहतर मैं कह देता, बट ठीक है जितना भी आया इसको कोई बुरा नहीं कह सकता। 48.21 टाइम्स एक अच्छा SUBSCRIPTION यहाँ पर हम मान सकते हैं। फिर आता है दोस्तों नॉन इंस्टीट्यूशनल बायर्स जो है H N I's. H N I's की कैटेगरी ने दो दिन के अंदर ऑलमोस्ट 8 टाइम्स का इस पर सब्सक्राइब किया था, आखिरी दिन 52.21 टाइम्स जो है उनकी टैली चली गई है। तो कह सकते हैं 52.21 टाइम्स SUBSCRIPTION जो है वो यहाँ पर भी आपको ठीक ठाक आता हुआ देखने को मिल गया।
थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा था मैं क्यू आई बीज और एच एन आई से, बट उतना SUBSCRIPTION नहीं आया, बट कोई बात नहीं, ये SUBSCRIPTION बढ़िया है। 52.97 टाइम्स बिग एन आई एस के द्वारा आया है पैसा एंड स्मॉल एन आई एस के द्वारा 50.70 टाइम्स जो है वो पैसा आपको नज़र आता हुआ देखने को मिल जाएगा। तो एक अच्छा SUBSCRIPTION इनके द्वारा भी आ गया। लेकिन अब हमारी सबसे इंपॉर्टेंट कैटेगरी कौन सी है? रिटेल कैटेगरी। कितना रिटेलर्स के द्वारा SUBSCRIPTION लाया है, कितना अलॉटमेंट चांसेस रहने वाला है। सो दोस्तों जो रिटेल कैटेगरी है उन्होंने 21.49 टाइम्स इस इशू को भरा है। तो रिटेल कैटेगरी ने बहुत बेहतर इस आईपीओ को भरा है। और ये बात ध्यान रखिएगा, रिटेल कैटेगरी जो थी वो सबसे बड़ी कैटेगरी थी और रिटेल कैटेगरी 21.49 टाइम्स भरा है। तो इसका मतलब क्या है कि 21.49, और अगर हम इसको एक राउंड ऑफ लेके 21 भी कर ले या फिर 20 भी कर ले, तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि हर 20 में से एक जने को या फिर हर 21 में से एक जने को जो है वो इस ये जो इशू है वो मिलने वाला है। अब मैं 20 क्यों कह रहा हूँ, तो बहुत बार दोस्तों मल्टीपल लॉट्स जो है वो लगाए जाते हैं। तो अगर मल्टीपल लॉट्स को हम हटा दें तो इसीलिए अगर इस बीस भी हम लेते हैं तो 20 में से एक जने को ये आईपीओ जो है वो मिलने वाला है। तो SUBSCRIPTION के हिसाब से अलॉटमेंट का चांसेस यही है। अलॉटमेंट मिलना बहुत आसान तो नहीं है, बिकॉज हर 20 में से एक को मिल रहा है तो डेफिनेटली वो आसान नहीं होगा, बट अगर मिल जाता है तो ये बात है कि हाँ मुनाफा बढ़िया हो सकता है, जो लिस्टिंग इन माना जा रहा था। अभी हम देखेंगे ग्रे मार्केट कितनी है। कंपनी की एम्प्लॉयज़ कैटेगरी की तरफ से भी दोस्तों आईपीओ के अंदर SUBSCRIPTION काफ़ी बढ़िया आया। 7.48 टाइम्स ये जो इशू है वो टोटल मिला के कंपनी के एम्प्लॉयज़ ने भी भर दिया है। तो टोटल SUBSCRIPTION कितना है दोस्तों? टोटल SUBSCRIPTION जो है वो 35.45 टाइम्स है। 35.45 टाइम्स का मतलब ये है कि कंपनी ने देखिए पैसा मांगा था एक टाइम्स के आसपास 189 करोड़, लेकिन 189 इंटू थर्टी फाइव टाइम्स जो है वो पैसा नज़र आ गया है। तो एक अच्छा SUBSCRIPTION हम कह सकते हैं। ऑलमोस्ट 189 करोड़ बचे हुए थे, 35.45 टाइम्स पैसा आ गया, तो एक अच्छा खासा पैसा जो है वो कंपनी के पास आ गया है। एक बढ़िया SUBSCRIPTION, एक गुड SUBSCRIPTION जो है वो इस आईपीओ ने रिसीव किया है। ये ज़रूर है कि थोड़ा सा ज़्यादा आ सकता था, 50 टाइम्स के आसपास मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि आईपीओ टोटल मिला के सब्सक्राइब होगा, उससे थोड़ा सा लो है। उसके पीछे का रीज़न क्या है? उसके पीछे का रीज़न यही था कि थोड़ी सी ग्रे मार्केट वॉलेटाइल थी, जिसके कारण हम कह सकते हैं। दूसरी बात क्या है कि थोड़े से एस एम आईपीओ ज़्यादा खुले हुए थे, तो हो सकता है कि थोड़ा सा कंसंट्रेशन जो है वो उस तरफ भी चला गया हो, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब आगे की कुछ दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स है जो आपको याद रखनी है, जो अलॉटमेंट की डेट है। अलॉटमेंट की कौन सी डेट है? सो फ्रेंड्स, जो finalisation of basis of allotment होने वाला है वो होने वाला है फिफ्थ ऑफ दिसंबर को। पाँच दिसंबर को अलॉटमेंट होगा। पाँच दिसंबर का मतलब क्या है कि मंडे को जो है इसका अलॉटमेंट आपको पता चल जाएगा। उसी हफ्ते इसकी लिस्टिंग भी हो जाएगी, ये बात भी इंपॉर्टेंट है। छः तारीख को ही रिफंड भी आएगा आपके पास और छः तारीख को ही शेयर्स भी क्रेडिट हो जाएंगे और एट को इसकी लिस्टिंग जो है वो यहाँ पर होने वाली है।
तो ये इंपॉर्टेंट है कि इंपॉर्टेंट डेट्स आपको याद रखनी है। अलॉटमेंट के ऊपर एक पूरा स्पेसिफिक वीडियो आ जाएगा, चिंता मत करिए। बट चाहे तो आप इस पूरी डेट्स का स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए कि फिफ्थ को अलॉटमेंट है, सिक्स्थ को रिफंड आ जाएगा अगर आपको आईपीओ नहीं मिलता है तो। अगर मिल जाता है तो उसी दिन शेयर्स भी क्रेडिट होंगे, मोस्टली सेवन्थ को भी हो जाएंगे, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और एट्थ को इसकी लिस्टिंग जो है वो मार्केट में होगी। तो ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस दिन इसकी लिस्टिंग होने वाली है। अब ग्रे मार्केट कितनी है, यानी पॉसिबिलिटी ऑफ हैविंग प्रॉफिट कितना दिखा रहा है मार्केट में, ये हम नज़र डाल लेते हैं। सो फ्रेंड्स, जो धर्माज क्रॉप गार्ड की करंट ग्रे मार्केट चल रही है वो सिक्सटी टू रुपीज़ है। अब ये अपना आप में एक बहुत बढ़िया, मतलब आप ग्रे मार्केट को देखेंगे तो बहुत एक्टिविटी है। सुबह 45 हुई, उसके बाद 54 हुई, उसके बाद 66 चले गई और अब 62 हो गई। तो ऑलमोस्ट हर आधे एक घंटे के बाद ग्रे मार्केट जो है वो कहीं ना कहीं अपना करवट बदल रही है। बट सिक्सटी टू रुपीज़ डेफिनेटली बहुत अच्छी है। 26.16% आपको देखने को मिल जाएगा कि इसके अंदर मुनाफा होने की संभावना है। ऑलमोस्ट 300 के आसपास जो है वो एक्सपेक्टेड लिस्टिंग है। तो एक अच्छा यहाँ पर कह सकते हैं दोस्तों ग्रे मार्केट है। ऑलमोस्ट चांसेस यही है कि अच्छी लिस्टिंग भी होगी एंड अगर मार्केट ने साथ दिया तो बिल्कुल अच्छी लिस्टिंग होने से इसको कोई नहीं रोक सकता है। ये है कि आपका व्यू क्या है। मैं आपको यही कहूँगा कि अगर आपने लगाया तो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के बारे में सोच सकते हैं, because IPO is reasonably price, तो वहाँ से भी लिस्टिंग के बाद और आगे चल के मुनाफा होना यहाँ पर बढ़िया दिखता है। बट ये है कि अगर आपने सिर्फ लिस्टिंग के लिए लगाया तो वो डेफिनेटली आपका खुद का व्यू होना चाहिए कि कौन सा स्टॉप लॉस है। लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी के ऊपर भी वीडियो आएगा, सबके ऊपर वीडियो आएगा। और वैसे भी देखिए आज काफ़ी आई पी ओज खुले हुए थे, तो अभी S M Es I P O के सब्सक्रिप्शन डेटा के ऊपर भी हम बात करेंगे एंड यूनिपार्ट्स इंडिया I P O का कितना यहाँ पर सब्सक्रिप्शन निकल के आया है ऑन द फर्स्ट डे, उसके ऊपर भी हम बात करने वाले। वीडियो आएगा पूरा। ग्रे मार्केट ज़रूर थोड़ी सी गिर गई है, बट कितना यहाँ पर सब्सक्रिप्शन है और कैसा आईपीओ है उसके बारे में हम उस वीडियो में बात करेंगे। तो नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिएगा अगर अभी तक आपने नोटिफिकेशन बेल को प्रेस नहीं किया, और सब्सक्राइब तो ज़रूर आपको चैनल को करना ही है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। होप सो आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.